दर्शकों, लग्नेश जब अष्टम भाव में होता है तो मन में कई प्रश्न उठते हैं, मन में बहुत सी दुविधाएं आ जाती हैं। कई बार तो मन बड़ा दुखी भी होता है कि हमारे किसी अपने व्यक्ति का लग्नेश अष्टम भाव में है तो ज़रूर पूरी ज़िंदगी दुविधाओं में भरी रहेगी। अर्थात ऐसे बहुत से प्रश्न मन में आते हैं। आज की ये वीडियो इसी बात से समर्पित है कि अगर आपका लग्नेश अष्टम भाव में है तो इसके क्या-क्या मायने हो सकते हैं। मानता हूँ कुछ सावधानियाँ भी रखनी चाहिए, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि कुछ अच्छाई होती ही नहीं है। तो आज दोनों ही विषयों पर बात करेंगे। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। मैं Astrologer Shailesh Jain आपका अपने चैनल पर स्वागत करता हूं। दर्शकों, अगर व्यक्ति का लग्नेश अष्टम भाव में है, अर्थात लगन का स्वामी एट्थ हाउस में बैठा है, तो बचपन से ही उसके अंदर एक आदत होगी और वह होगी अपनी बात को स्पष्ट तरीके से कहने की। अर्थात जो मुंह में आया वो बोला, और मुंह में आया कहाँ से? मन के रास्ते। यानी आप ऐसे व्यक्ति से ज़्यादा ये उम्मीदें मत किया करो कि वो बातों को घुमा घुमा कर आपसे बोलेगा या बोलेगी। अर्थात लग्नेश अष्टम में होने के कारण वह व्यक्ति ज़्यादा किसी चीज़ की परवाह नहीं करते कि आप क्या सोच रहे होंगे, आप क्या मान रहे होंगे, या फिर समाज इस विषय में क्या सोचता है। ये मत मानिए कि वो असामाजिक होते हैं, वो बहुत ज़्यादा सामाजिक होते हैं, बहुत ज़्यादा मित्रता निभाने वाले व्यक्ति होते हैं। इसलिए बचपन से सबके लिए बहुत ज़्यादा अपने आप को डेडिकेट करके रखते हैं। आप देखिए वो अपने भाई बहनों के लिए कितने इमोशनल होते हैं, कितना ज़्यादा अपने परिवार के साथ मिलकर चलते हैं। और तो और वो कई बार अपनी ज़िंदगी का रुख बदल देते हैं अपनों के कारण। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि उनका कोई एक्सप्लॉयटेशन करेगा। उनका एक्सप्लॉयटेशन एक ही तरीके हो सकता है जब वो खुद चाहेंगे। वो एक तरीके से खुली आंखों से ही अपने आप की आंखें बंद कर लेंगे। सही कह रहा हूँ। जब उन्हें दिख रहा है कि इससे मेरे अपने का फ़ायदा है तो वो अपनी आंखें बंद कर लेते हैं। यही कुछ अच्छाइयाँ मिलाकर बुराइयाँ भी हैं लग्नेश अष्टम भाव के व्यक्ति की। इसीलिए लग्नेश अष्टम भाव में अगर आपका है, ऐसे व्यक्तियों से कई बार मैं परामर्श हेतु ये बात कहता हूँ कि आप कृपया किसी भी एज में, बचपन में, जवानी में, यानी कि किसी भी एज में किसी के साथ भी मिलकर कोई कार्य ना करें। आप कहेंगे आचार्य जी बचपन में कार्य? बिल्कुल कह रहा हूँ। स्कूल के अंदर भी जब आप कोई प्रोजेक्ट बनाते हैं और आपका लग्नेश अष्टम भाव में है तो समझ लीजिए उसका क्रेडिट कोई और ले जाने वाला है। परंतु अगर वह काम आप अकेले स्वयं के लिए कर रहे हैं, बहुत बेहतरीन कार्य करेंगे।
क्योंकि दर्शकों, यह इसका एक नेगेटिव पॉइंट होता है, वो भी उसी तरह से क्योंकि आप अपनी मेहनत दूसरे के हाथ में देने के लिए कुछ ज़्यादा ही आदत डाल लेते हो। तो इसका मतलब ये रहा, सेक्रीफाइसिंग नेचर का लेवल कुछ ज़्यादा ही होता है और इतना ज़्यादा होता है जिसके कारण इनडायरेक्टली एक्सप्लॉयटेशन हो जाता है। अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपसे बोला ना कि कोई आपसे ज़बरदस्ती आपका एक्सप्लॉयटेशन नहीं कर सकता है, आप अपने आप को देखते हुए भी अपनी आंखें बंद कर लोगे तभी, यानी अपनी बनाई हुई चीज़ दूसरे के हाथ में रखेंगे। और ये बात सिर्फ वस्तु तक या स्थितियों तक सीमित नहीं होती। लग्नेश अष्टम भाव का व्यक्ति अपनी जेब से पैसा निकाल कर भी दूसरे को दे देता है। देखिए कितनी अजीब बात है। पैसे के लिए तो पता नहीं क्या-क्या हो जाए इस दुनिया में, लेकिन लग्नेश अष्टम भाव के व्यक्ति सामने वाले की हेल्प करते हुए देखता नहीं, इसलिए कभी-कभी उसको कुछ लोग मूर्ख समझ लेते हैं, या फिर जब उसको धोखा दे देते हैं ना और उसका पैसा दबा देते हैं, बर्बाद कर देते हैं, तो उसको लगता है मैंने तो बहुत बड़ी गलती कर दी। लेकिन आपने सुना होगा ना कि अब पछताए होत क्या, तो वही वाली बात है दर्शकों, लग्नेश अष्टम भाव के व्यक्ति को पैसा नहीं देना चाहिए। आप कितनी ही कोशिश कर लीजिए, आप अपना समय थोड़ा लगा लीजिए, आपको हेल्प करनी है तो, परंतु पैसे से नहीं, अन्यथा वापिस आने की तो गुंजाइश ही छोड़ दीजिए। अच्छा, अगर हम आपके कार्य क्षेत्र की बात करें तो क्या लग्नेश अष्टम भाव वाला व्यक्ति किसी कार्य में सफल नहीं होगा? बहुत बड़ी गलती है, ऐसा मत सोचिए। लग्नेश अष्टम भाव वाला व्यक्ति तो बातों को बड़ी जल्दी ऑब्जर्व कर लेता है, बड़ी जल्दी सीख लेता है या सीख लेती है। अर्थात कहने का मतलब चीज़ों को गहराई से देखना बचपन से ही आता है। आप सोचिए ना, बचपन में ही उसके शरीर में कितनी ताकत थी और आज तो मानसिक ताकत भी आ गई है। इसका मतलब ये रहा, आप उसे बेवकूफ़ अगर समझ रहे हैं तो क्षमा चाहूँगा, आप ही बेवकूफ़ हैं, क्योंकि लग्नेश अष्टम भाव वाले को मूर्ख मत समझना। वो प्यार में आपकी बात सुन रहा है, इसका मतलब ज़्यादा चतुर मत बनना उसके आगे, अन्यथा फिर वो समय आने पर बुरा नहीं करेगा, बुरा नहीं करेगा, पर चुपचाप चला जाएगा। जब वो चुपचाप चला जाएगा तो आपको पता लगेगा वो लग्नेश अष्टम भाव वाला व्यक्ति कितनी सहायता कर रहा था, कितना समय दे रहा था, कितनी हेल्प कर रहा था अपने पेरेंट्स की, अपने रिलेटिव्स की, अपने क्लोज पर्सन्स की। पेरेंट्स मैंने जानबूझ के बोला है यहाँ, क्योंकि लग्नेश अष्टम भाव वालों का कभी-कभी उनके पेरेंट्स भी थोड़ा सा इग्नोरेंस मार देते हैं, इसलिए क्योंकि जब वो कुछ कहेगा ही नहीं या कहेगी ही नहीं तो पेरेंट्स को भी थोड़ी दिक्कत तो आ ही जाती है। दिक्कत कैसी?
वो उससे एक्सपेक्टेशंस बढ़ाते चले जाते हैं। अब भाई बच्चा जवान हो जाएगा लेकिन फिर भी आपसे कुछ नहीं कहेगा, अपनी कोई एक्सपेक्टेशन आपसे नहीं रखेगा, और आप अपनी एक्सपेक्टेशन बढ़ाए चले जा रहे हैं तो उसकी लाइफ का नुकसान होना तो तय है। यही बस गड़बड़ हो जाती है लग्नेश अष्टम भाव वाले के साथ। यानी कंक्लूजन की फॉर्म में एक बात बताऊं दर्शकों, बताता हूं। पहले ये भी कहूँगा कि अगर आप देखना चाहते हैं कि आपका लगन आप पर क्या प्रभाव डालता है या लग्नेश की अन्य परिस्थितियां क्या प्रभाव डालती हैं, तो आ जाइए हमारी इस प्लेलिस्ट पर, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया जाएगा दर्शकों। तो मैं ये कह रहा था कि अंततः कंक्लूजन की फॉर्म में लग्नेश अष्टम भाव वाले को क्या अच्छाई रखनी चाहिए अपने साथ। आपको अपनी जो गहराई से सोचने, समझने, देखने, चीज़ों को ऑब्जर्व करने, प्रैक्टिस करने और हिम्मत को बनाए रखने की जो ताकत है ना, बड़ी कमाल की है। आप बहुत बहुत बड़ी सोच रखते हैं अपने कार्य क्षेत्र के अंदर, ये आपकी क्वालिटी है। परंतु बहुत ज़्यादा किसी के लिए इन्वॉल्व हो जाना, बहुत ज़्यादा ज़रूरत से ज़्यादा, सही कह रहा हूँ, बहुत ज़्यादा ज़रूरत से ज़्यादा डेडिकेशन भी आपके लिए एक बहुत बड़ा खतरा हो सकती है, जिसे हम कहते हैं स्वयं को नुकसान देना। और इस स्तर पर अपने आप को नुकसान देना जिसे कि स्वयं को आप ख़त्म भी कर सकते हैं। किस तरह से ख़त्म? धन के स्वरूप में ख़त्म। तो इसीलिए लग्नेश अष्टम भाव वालों को इस बात का ध्यान देना चाहिए। अगर लोग सेल्फिश बोलें तो बोलने दीजिए, लेकिन आपको इस मामले में थोड़ा सा सख्त हो जाना चाहिए, क्योंकि यही वो स्थिति है जो धन से आपको बहुत ज़्यादा नुकसान दे सकती है। दर्शकों, ये वीडियो तो मैंने कंबाइंड इफेक्ट के साथ बनाई है, परंतु अगर आप चाहते हैं सभी लगन अनुसार अलग-अलग भी बनाऊं तो थोड़ा सा कमेंट बॉक्स में बताइए कि क्या ऐसी आवश्यकता महसूस दे रही है कि सभी लगन के स्वामी जब बारहवें या आठवें या किसी और भाव में बैठें तो क्या फल देते हैं। ऐसी आवश्यकता है तो पूरी कोशिश करूंगा वो भी पूरी करने की, पर मुझे पता तो लगे कमेंट बॉक्स के अनुसार। यहाँ तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा अगर अच्छी लगे।